प्रश्न चार, सर्वसमिका x प्लस ए गुना x प्लस बी बराबर x square plus a plus b गुना x प्लस ए बी का उपयोग कर निम्नलिखित का गुणनफल एवं मान ज्ञात करें। तो प्रश्न चार, प्रश्न चार का डी अभी हल करेंगे। तो डी में है दो एक्स माइनस सात गुना दो एक्स माइनस नौ, तो इसको इस तरह हम लिख लेंगे। देखिए दो एक्स प्लस माइनस सात गुना दो एक्स प्लस माइनस नौ, इस तरह हम इसको लिख सकते हैं, क्योंकि सूत्र में कह रहा है x प्लस ए गुना x प्लस बी। देखिए प्रश्न में ही दिया हुआ है सूत्र जो अभी हम पढ़ रहे थे, x प्लस ए गुना x प्लस बी बराबर x square plus a plus b गुना x प्लस ए बी। तो x प्लस ए, तो देखिए x के जगह पे दो एक्स है और ए के जगह पे है माइनस सात, तो x प्लस ए यानी माइनस सात है, तो हम इसको अलग करके लिख सकते हैं, यानी प्लस माइनस सात। ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि प्लस माइनस माइनस ही होता है। अगर कोष्टक हटाएंगे तो माइनस सात ये फिर से इस तरह हो जाएगा। तो a प्लस बी, ए के जगह ए एक्स प्लस ए, तो x के जगह पे दो एक्स है और a के जगह पे कौन है, माइनस सात। फिर x प्लस बी, x के जगह पे दो एक्स है और b के जगह पे है माइनस नौ, x प्लस बी यानी x प्लस ए गुना x प्लस बी, इस तरह हम इसको पहले लिख लेंगे। अब सूत्र क्या कह रहा है प्रश्न में, देखिए सूत्र दिया हुआ है x square plus a plus b गुना x प्लस ए बी, यानी x प्लस ए गुना x प्लस बी बराबर क्या होता है, एक्स स्क्वायर। तो x के जगह पे दो एक्स है यानी दो एक्स का square plus a plus b, a के जगह पे है माइनस सात plus a b, a plus b तो प्लस बी, बी के जगह पे है माइनस नौ, कोष्टक में है। तो देखिए a plus b, x square plus a plus b, a के जगह पे माइनस सात, बी के जगह पे माइनस नौ और एक्स के जगह पे दो एक्स, ठीक है, गुना एक्स, तो एक्स के जगह पे कौन है, दो एक्स, तो यहाँ पे लिख देंगे जोड़ ए गुना बी, तो ए है माइनस सात गुना बी है माइनस नौ। तो इस तरह हम पहले सूत्र पे बैठा देंगे। फिर से इसको समझते हैं। एक्स स्क्वायर, देखिए एक्स के जगह पे एक्स बराबर है दो एक्स, तो x square plus a plus b, a के जगह पे माइनस सात है, बी के जगह पे माइनस नौ है, तो ए प्लस बी गुना एक्स, तो एक्स के जगह पे दो एक्स है तो दो एक्स लिख देंगे, प्लस ए इंटू बी यानी माइनस सात गुना माइनस नौ, तो इस तरह लिख लेंगे इसको। अब दो एक्स का वर्ग क्या हो जाएगा, दो एक्स का वर्ग, तो दो का वर्ग चार और एक्स का वर्ग एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो चार एक्स स्क्वायर हो गया। अब देखिए माइनस नौ और माइनस सात क्या हो जाएगा, माइनस सोलह। तो हम इसको इस तरह लिख सकते हैं, देखिए माइनस सात प्लस माइनस माइनस नौ गुना दो एक्स प्लस, देखिए नौ सते तिरसठ, ये गुना में है दोनों, तो नौ सते तिरसठ माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, यानी सिर्फ तिरसठ लिखेंगे। तो इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। तो चार एक्स स्क्वायर माइनस सात माइनस नौ कितना हो जाएगा, माइनस सोलह, ठीक है, माइनस सोलह। देखिए माइनस सात माइनस नौ माइनस सोलह और माइनस सोलह गुना दो माइनस बत्तीस, ठीक है, माइनस बत्तीस एक्स और प्लस है तो प्लस माइनस माइनस ही होगा, यानी माइनस बत्तीस एक्स लिख देंगे यहाँ पे। फिर से समझ लेते हैं, तो माइनस सात माइनस नौ कितना हो गया, माइनस सोलह, माइनस सोलह गुना दो एक्स यानी माइनस बत्तीस एक्स, सोलह दूना बत्तीस होता है क्योंकि गुना में है, देखिए कोष्टक के बाहर है तो गुना होगा, तो माइनस सात माइनस नौ माइनस सोलह, माइनस सोलह गुना दो एक्स यानी माइनस बत्तीस एक्स, यहाँ प्लस है तो प्लस माइनस माइनस ही देंगे, प्लस तिरसठ, तो इसका उत्तर हो जाएगा चार एक्स स्क्वायर माइनस बत्तीस एक्स प्लस तिरसठ। तो इस तरह इसको हल करेंगे। तो दो एक्स माइनस सात गुना दो एक्स माइनस नौ कितना हो जाएगा, चार एक्स स्क्वायर माइनस बत्तीस एक्स प्लस तिरसठ। ई, तो ई में है बावन गुना तिरपन, बावन गुना तिरपन। तो देखिए इसको हम लिख सकते हैं पचास जोड़ दो गुना पचास जोड़ दो गुना पचास जोड़ तीन, ठीक है, यानी पचास बावन को क्या लिख सकते हैं, पचास जोड़ दो, पचास में दो जोड़ेंगे, और तिरपन को लिख सकते हैं पचास जोड़ तीन। अब देखिए A plus B into A plus A x plus A into x plus B, देखिए x plus A into x plus B के सूत्र पे आ गया है। तो क्या होता है, देखिए ऊपर दिया हुआ है क्वेश्चन में इसका सूत्र x plus A into x plus B, तो एक्स स्क्वायर यानी पचास का वर्ग हो जाएगा प्लस ए प्लस बी यानी दो जोड़ तीन गुना पचास, तो ए प्लस बी गुना एक्स, एक्स के जगह पे कौन है, पचास है, तो यहाँ पे पचास लिख देंगे, जोड़ ए गुना बी यानी दो गुना तीन। तो ए के एक्स के जगह पे पचास था, ए के जगह पे दो और बी के जगह पे तीन, तो एक्स स्क्वायर जोड़ ए प्लस बी गुना एक्स जोड़ ए गुना बी, इस तरह लिख देंगे। तो S x square plus A plus B Guna एक्स प्लस ए बी, तो एक्स प्लस ए गुना एक्स प्लस बी बराबर क्या होता है, x square plus A plus B Guna एक्स प्लस ए बी, यानी पचास का वर्ग दो हज़ार पाँच सौ, देखिए पच पचे पच्चीस, यहाँ पे एक शून्य है तो दो शून्य दे देंगे, जोड़ तीन दो पाँच, देखिए तीन और दो कितना होगा पाँच, तीन जोड़ दो पाँच, और ये गुना में है, कोष्ठक के बाहर है तो गुना में है, तो पाँच गुना पचास यानी पाँच गुना पचास, पचास पचे दो सौ पचास, जोड़ तीन दूना छः, इस तरह लिख देंगे। अब देखिए इसको जोड़ देते हैं तो छः पाँच पाँच दो सात दो, यानी कितना आ गया इसका उत्तर दो हज़ार सात सौ छप्पन। इन तीनों को जोड़ने पे कितना आ गया दो हज़ार सात सौ छप्पन। तो इस तरह हल कर लेंगे। अब देखिए एफ, तो एफ में क्या है तीन दशमलव एक गुना तीन दशमलव दो, तो इसको हम लिख लेंगे। देखिए तीन जोड़ शून्य दशमलव एक, तीन जोड़ शून्य दशमलव एक गुना तीन जोड़ शून्य दशमलव दो, इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। तीन दशमलव एक को तीन जोड़ शून्य दशमलव एक यानी तीन में शून्य दशमलव एक जोड़ेंगे तो तीन दशमलव एक आ जाएगा। उसी तरह तीन में शून्य दशमलव दो जोड़ेंगे तो तीन दशमलव दो हो जाएगा, यानी एक्स प्लस ए गुना एक्स प्लस बी के रूप में आ चुका है। एक्स, एक्स के जगह पे तीन है, ए के जगह पे शून्य दशमलव एक है और बी के जगह पे शून्य दशमलव दो है। तो एक्स प्लस ए गुना एक्स प्लस बी क्या होता है एक्स स्क्वायर यानी तीन का वर्ग प्लस ए प्लस बी यानी शून्य दशमलव ए शून्य दशमलव एक प्लस शून्य दशमलव दो यानी ए प्लस बी गुना एक्स यानी तीन, तीन लिख देंगे, जोड़ ए बी यानी शून्य दशमलव एक गुना शून्य दशमलव दो। तो इस तरह देखिए सूत्र पे बैठा दिए हैं, एक्स स्क्वायर जोड़ ए प्लस बी गुना एक्स जोड़ ए बी यानी ए गुना बी। तो जो सूत्र दिया हुआ है प्रश्न में, प्रश्न चार में, वही सूत्र सब में लगाना है। तो तीन का वर्ग नौ जोड़, अब देखिए इसको जोड़ेंगे तो दो एक तीन यानी शून्य दशमलव तीन हो जाएगा। देखिए शून्य दशमलव एक जोड़ शून्य दशमलव दो तो दो एक तीन यानी शून्य दशमलव तीन हो जाएगा इसको जोड़ने पे। तो शून्य दशमलव तीन गुना तीन ये गुना में है तो शून्य दशमलव नौ हो जाएगा यहाँ पे।
इसको जोड़ करके इससे गुना करने पर जोड़, अब देखिए इसको गुना करते हैं तो दो गुना एक दो, अब दशमलव के बाद एक अंक है, यहाँ भी दशमलव के बाद एक अंक है तो दो अंक हो जाएगा इसका गुणनफल में, यानी दशमलव के बाद दो अंक होना चाहिए, तो दो के पहले एक शून्य दे देंगे और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है। अब इसको जोड़ देंगे तो नौ शून्य दशमलव नौ शून्य दशमलव शून्य दो कितना आ जाएगा, सबको जोड़ना है, दो नौ नौ यानी नौ दशमलव नौ दो कितना आ गया, नौ दशमलव नौ दो। तो इस तरह से प्रश्न एफ हल कर लेंगे।